हेलो दोस्तों, मैं आज आपके लिए लेके आया हूँ मार्च मंथ की बहुत ही महत्वपूर्ण Current Affairs टॉप क्वेश्चंस को लिए गए हैं यहाँ पे, जो कि आपके आगे आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो चलिए शुरू करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय गीता महोत्सव 2024 का आयोजन कहाँ किया गया? ठीक है, तो इसका आयोजन किया गया श्रीलंका में और ये पांचवा संस्करण था। ठीक है, कब हुआ? 1 से 3 मार्च 2024 में हुआ अभी। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। सुप्रीम कोर्ट ने किस आधार पर चुनावी बॉन्ड योजना को असंवैधानिक घोषित किया? तो इसका सही जवाब है, सुप्रीम कोर्ट का कहना है कि चुनावी बॉन्ड योजना संविधान के अनुच्छेद उन्नीस एक ए के तहत सूचना के अधिकार और भाषण और अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का उल्लंघन करती है और ये 2017-18 के बजट में लाया गया था। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में चर्चित विधवा पुनर्विवाह प्रोत्साहन योजना किस राज्य से संबंधित है? तो ये संबंधित है झारखंड से। इसमें क्या है कि विधवा महिलाओं को पूर्ण विवाह करने के लिए 2 लाख की प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में माजुली मुखौटे के लिए किस राज्य को जीआई टैग दिया गया है? वो दिया गया है असम को। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में यूजीसी द्वारा लॉन्च किया गया शेरनी सी रिसर्च नेटवर्क इंडिया क्या है? तो ये महिला वैज्ञानिकों और महिला संकायों जो फैकल्टीज होते हैं को सशक्त बनाने के लिए एक डिजिटल मंच है। ठीक है, digital platform to empower female scientist and female faculties. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। प्रसिद्ध पुस्तक from a car shed to the corner room and beyond के लेखक कौन है? तो इसके लेखक कौन है? वो है एस रमन। ये एसबीआई में एक क्लर्क से लेकर केनरा बैंक के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक और पूर्णकालिक सदस्य बनने तक की उनकी उल्लेखनीय यात्रा का प्रथम व्यक्ति विवरण प्रस्तुत करती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में चर्चा में रहा कच्चा तिवु द्वीप किन देशों से संबंधित है? तो ये संबंधित है भारत और श्रीलंका से। यहाँ पे आप देख सकते हैं। ठीक है, कच्चा तिवु का स्वामित्व भारत और श्रीलंका के बीच विवाद का एक प्रमुख मुद्दा रहा है। विशेष रूप से आसपास के जल क्षेत्र में मछली पकड़ने के अधिकार को लेकर तमिलनाडु के मछुआरे इससे विशेष रूप से प्रभावित हुए हैं, क्योंकि वे इस क्षेत्र में मछली पकड़ने के पारंपरिक अधिकारों का दावा करते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाल ही में प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी को भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान दिया गया। क्या था वो? Order of the Druk Gyalpo. ठीक है, ये भूटान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
लोकप्रिय चापचर कूट उत्सव किस राज्य से संबंधित है? चापचर कूट उत्सव यह है मिजोरम का। यह एक बसंत त्योहार है जिसे मार्च के दौरान झूम कृषि के सबसे कठिन कार्य के पूरा होने के बाद मनाया जाता है। ठीक है, चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन पे। हाल ही में अमेरिका मैरीलैंड में जो पुल ढह गया उसका क्या नाम था? तो उसका नाम क्या था? Francis Scott Key Bridge. Francis Scott Key Bridge. इसका नाम मैरीलैंड के एक वकील फ्रांसिस स्कॉट की के नाम पर रखा गया था। उन्होंने अमेरिकी राष्ट्रगान द स्टार स्पैंगल्ड बैनर लिखा था। ये भी एक संयोग है कि 26 मार्च को पुल के खुलने की सैंतालीसवीं वर्षगांठ के तीन दिन बाद यह हादसा हुआ। ठीक है, चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया द्वारा पीडब्ल्यूडी के लिए किसे राष्ट्रीय आइकन बनाया गया है? ठीक है, तो ये बनाया गया है शीतल देवी को। ठीक है, ये एक पैरा तीरंदाज हैं, वह अर्जुन पुरस्कार विजेता हैं। ठीक है, दिव्यांगता श्रेणी में। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। डीआरडीओ द्वारा विकसित VSHORAD क्या है? तो ये क्या है? बहुत ही कम दूरी की वायु रक्षा प्रणाली है। ठीक है, very short range air defence system. Next question पे चलेंगे। हाल ही में चर्चित अफस्पा कानून कब लाया गया? A F S P A. ठीक है, ये कब लाया गया? तो ये लाया गया उन्नीस सौ अट्ठावन में लाया गया था। ठीक है, A F S P A सशस्त्र बलों और अशांत क्षेत्रों में तैनात केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बलों कानून पुलिस बलों को कानून का उल्लंघन करने वाले किसी भी व्यक्ति को मारने तथा बिना वारंट के किसी भी परिसर की तलाशी लेने एवं अभियोजन तथा कानूनी मुकदमों से सुरक्षा के साथ निरंकुश अधिकार देता है। ठीक है, वर्तमान में अफस्पा असम, नागालैंड, मणिपुर और अरुणाचल प्रदेश के कुछ हिस्सों में लागू है। यहाँ पे यहाँ पे एफ एस पी की स्पेलिंग गलत हो गई है, A F S P A. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। इसका जो फुल फॉर्म होता है वो होता है armed forces special powers act. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में लोकप्रिय सक्षम ऐप किसने लॉन्च किया? तो ये किसने लॉन्च किया? ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने लॉन्च किया। ठीक है, ये चुनाव आयोग ने दिव्यांग व्यक्तियों की सुविधा के लिए सक्षम ऐप लॉन्च किया। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए के नए महानिदेशक के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो वो नियुक्त किया गया है सदानंद वसंत दाते को।
इस राष्ट्रीय एजेंसी को 2008 के मुंबई हमले के पश्चात स्थापित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में प्रसिद्ध ऑपरेशन कामधेनु किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश ने लॉन्च किया है? तो ये लॉन्च किया किसने? जम्मू कश्मीर पुलिस ने मवेशी तस्करी से निपटने हेतु। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में चर्चित लैमाइते किन देशों का संयुक्त सैन्य अभ्यास है? तो ये भारत और सेशल्स के बीच का संयुक्त सैन्य अभ्यास है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू के नाम पर समुद्री स्लग की नई खोजी गई प्रजाति का नाम क्या है? तो वो है मेलानोक्लैमिस द्रौपदी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। पीएम सूरज पोर्टल किससे संबंधित है? तो पीएम सूरज पोर्टल किससे संबंधित है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्रधानमंत्री सामाजिक उत्थान और रोजगार आधार जन कल्याण पीएम सूरज राष्ट्रीय पोर्टल लॉन्च किया और वंचित वर्गों के एक लाख पात्र उद्यमियों को ऋण सहायता प्रदान करने को मंजूरी भी दी। ठीक है, इसके अंतर्गत ये योजना लॉन्च की गई। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में लॉन्च की गई इंदिरम्मा इंदलू आवास योजना किस राज्य से संबंधित है? तो ये संबंधित है तेलंगाना से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में चर्चित समुद्र लक्ष्मण संयुक्त युद्ध अभ्यास किन देशों के बीच हुआ? समुद्र लक्ष्मण संयुक्त युद्ध अभ्यास किन देशों के बीच हुआ? तो ये हुआ भारत और मलेशिया के बीच में। कहां पर हुआ? विशाखापत्तनम में हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। भारत का पहला स्वदेशी फास्ट ब्रीडर रिएक्टर कहाँ स्थापित किया गया? तो ये स्थापित किया कलपक्कम तमिलनाडु में। इसकी क्षमता कितनी है? वो है 500 मेगावाट। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। सीबीएसई के नए अध्यक्ष किसे बनाया गया है? तो ये बनाया गया राहुल सिंह को, जो कि एक वरिष्ठ आईएएस अधिकारी हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। वायु गुणवत्ता रिपोर्ट 2023 के अनुसार किस देश की वायु गुणवत्ता सबसे खराब है? यहाँ पे सब सबसे खराब है वो है बांग्लादेश, उसके बाद पाकिस्तान और तीसरे नंबर पे है भारत। ठीक है, और भारत की जो कैपिटल है नई दिल्ली, वो दुनिया की सबसे प्रदूषित कैपिटल सिटी है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में प्रधानमंत्री द्वारा वीरता की मूर्ति या इसको बोल सकते हैं स्टैचू ऑफ वेलोर का अनावरण कहाँ किया गया? तो ये किया गया जोरहाट आसाम में। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने असम के जोरहाट में अहोम सेनापति लचित बोरफुकन की 125 फुट ऊंची प्रतिमा का अनावरण किया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे।
हाल ही में चर्चित पीएमएलए कानून कब लाया गया? तो ये कब लाया गया? तो ये लाया गया था 2002 में लाया गया था और 2005 में ये लागू हुआ था। ठीक है, इसको हिंदी में बोलेंगे धन शोधन निवारण अधिनियम, prevention of money laundering act, PMLA. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में बीएसएफ की पहली महिला स्नाइपर कौन बनी है? तो वो बनी है सुमन कुमारी, ये एसआई हैं, सब इंस्पेक्टर हैं बीएसएफ में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में संसद सुरक्षा प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? किसे नियुक्त किया गया है? अनुराग अग्रवाल को संसद सुरक्षा का अधिकारी बनाया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। बीआरओ द्वारा हाल ही में चर्चित सेला टनल प्रोजेक्ट किस राज्य में विकसित किया गया? बीआरओ द्वारा हाल ही में चर्चित सेला टनल प्रोजेक्ट किस राज्य में विकसित किया गया? वो किया गया अरुणाचल प्रदेश में, BRO border road organisation. Next question पे चलेंगे। द्वितीय महिला प्रीमियर लीग 2024 का खिताब किसने जीता? तो वो जीता रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर ने, और ये दूसरा संस्करण था महिला प्रीमियर लीग का। ठीक है, इसमें देखा जाए तो विजेता टीम को 6 करोड़ रुपए मिले, ठीक है, और उप विजेता टीम को 3 करोड़ रुपए मिले और ट्रॉफी भी मिली साथ में। वो थी दिल्ली कैपिटल जो उप विजेता रही यहाँ पे। ठीक है, और प्लेयर ऑफ द मैच वो रही, वो सोफी मोलिनो रही। ठीक है, और emerging player of the season कौन रही? वो श्रेयंका पाटिल रही। ठीक है, सर्वाधिक विकेट के लिए पर्पल कैप किसको मिला? वो भी श्रेयंका पाटिल को ही मिला। ठीक है, सर्वाधिक रन के लिए ऑरेंज कैप किसको मिला? वो एलिस पेरी को मिला। ठीक है, most valuable player of the series season किसको मिला? वो मिला दीप्ति शर्मा को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे अब। पेरिस ओलंपिक 2024 में भारत का ध्वजवाहक कौन होगा? पेरिस ओलंपिक 2024 में भारत का ध्वजवाहक कौन होगा? तो वो होंगे शरत कमल, ये टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं। पेरिस ओलंपिक 2024 में चार नए खेल शामिल किए गए हैं। कौन कौन से? ब्रेकिंग, सर्फिंग, स्पोर्ट्स क्लाइंबिंग और स्केटबोर्डिंग। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में चर्चित सिल्वर फिलिग्री को जीआई टैग प्राप्त हुआ है, यह किस राज्य से संबंधित है? तो ये संबंधित है उड़ीसा से। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में एन एनसीएससी का अध्यक्ष किसे बनाया गया है? ठीक है, national commission for schedule caste. ठीक है, तो ये बनवाया गया है किशोर मकवाना जी को। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में चर्चित ईडी एजेंसी किस मंत्रालय के अंतर्गत कार्य करती है? तो ये वित्त मंत्रालय के राजस्व विभाग के अधीन एक विशेष वित्तीय जांच एजेंसी है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। चर्चा में रहा ऑपरेशन इंद्रावती का संबंध किससे है? तो ये भारत द्वारा हैती से भारतीय नागरिकों को सुरक्षित निकालने के लिए चलाया गया था। कौन सा operation? Operation Indravati. Next question पे चलेंगे। भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो किस नदी पर बनाई गई है? तो ये बनाई गई हुगली नदी पर। ये कोलकाता में भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो की शुरुआत हो चुकी है। हुगली नदी के नीचे से गुजरती ये मेट्रो ईस्ट और वेस्ट कोलकाता को आपस में जोड़ती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। अब ऑस्कर पुरस्कार 2024 की बात कर लेते हैं। इसमें सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पुरस्कार किसको मिला? तो बेस्ट एक्ट्रेस का खिताब मिला एम्मा स्टोन को। किस फिल्म के लिए दिया गया? पुअर थिंग्स के लिए दिया गया। ठीक है, बेस्ट एक्टर वो किलियन मर्फी को दिया गया ओपेनहाइमर के लिए। बेस्ट डायरेक्टर किसको मिला? क्रिस्टोफर नोलन को मिला ओपेनहाइमर के लिए। बेस्ट सिनेमेटोग्राफी ये मिला ओपेनहाइमर को। ठीक है, बेस्ट डॉक्यूमेंट्री फीचर फिल्म वो मिला ट्वेंटी डेज इन मारियोपोल इस। ठीक है, सबसे ज़्यादा पुरस्कार ऑस्कर पुरस्कार सर्वश्रेष्ठ किस फिल्म ने जीते? वो सबसे ज़्यादा जीते ओपेनहाइमर फिल्म ने इस ऑस्कर में सबसे ज़्यादा पुरस्कार जीते। हाल ही में किस भारतीय शख्सियत को इरास्मस पुरस्कार 2024 दिया गया है? तो वो दिया गया अमिताभ घोष को, एक ही लेखक हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। यूएनडीपी द्वारा जारी नवीनतम लैंगिक असमानता सूचकांक 2022 में भारत की रैंक क्या है? लैंगिक असमानता सूचकांक, इसमें भारत की रैंक है 108। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। देश का पहला पाम तेल प्रसंस्करण संयंत्र कहाँ स्थापित किया गया है? तो ये अरुणाचल प्रदेश में स्थापित किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में हाल ही में किस देश ने भारत से डोर्नियर 228 विमान खरीदने हेतु समझौता किया है? तो वो किया है गुयाना ने। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। विश्व क्षय रोग दिवस 2024 कब मनाया गया? तो ये कब मनाया जाता है? 14 मार्च को मनाया जाता है। और इस वर्ष की थीम क्या है? Yes we can end TB. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में चर्चित मुख्यमंत्री युवा उद्यमी विकास अभियान एम युवा किस राज्य से संबंधित है? तो ये संबंधित है उत्तर प्रदेश से। इसका लक्ष्य क्या है? प्रत्येक पाँच प्रत्येक वर्ष पाँच लाख रुपए तक की परियोजनाओं के लिए ब्याज मुक्त ऋण प्रदान करने की एक लाख युवा उद्यमियों को तैयार करना है। मतलब एक लाख युवा उद्यमियों को पाँच लाख तक का ऋण देना है ब्याज मुक्त। ठीक है, और वित्तीय वर्ष 2024-25 के बजट में 1000 करोड़ रुपए इस योजना के लिए आवंटित हुए हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में गृह मंत्रालय द्वारा हर वर्ष हैदराबाद मुक्त दिवस मनाने की घोषणा किस दिन की गई? वो 17 सितंबर को की गई। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं।
हाल ही में कितनी हस्तियों को 2024 में भारत रत्न दिया गया? तो पांच हस्तियों को दिया गया और वो पांच लोग आपके सामने हैं: Chaudhary Charan Singh, Narasimha Rao, doctor M S Swaminathan, Lal Krishna Advani और कर्पूरी ठाकुर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही की उच्च स्तरीय समिति वन नेशन वन इलेक्शन के अध्यक्ष कौन है? तो वो हैं रामनाथ कोविंद। इन्होंने अपनी रिपोर्ट भी सबमिट कर दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। डायना मेमोरियल अवार्ड से सम्मानित होने वाले पहले भारतीय कौन बन गए हैं? तो ये बन गए हैं, दो लोगों को चुना गया है, उदय भाटिया और मानसी गुप्ता। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में वीएसएससी द्वारा गगनयान से संबंधित कौन सा ऐप या पोर्टल विकसित किया गया? तो वो किया गया सखी ऐप। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। किस देश ने 2035 तक पेट्रोल आधारित कारों की बिक्री पर प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है? ठीक है, तो वो की है यूएसए ने। यूएसए ने 2035 तक पेट्रोल आधारित कारों की बिक्री पर पूर्ण प्रतिबंध लगाने की घोषणा की है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। पद पर रहते हुए गिरफ्तार होने वाले देश के पहले मुख्यमंत्री कौन है? वो है अरविंद केजरीवाल। अभी हाल ही में आपने सुना होगा और देखा भी होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2024 8 मार्च की थीम क्या है? ये है invest in women accelerate progress, ये इस साल की थीम है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। प्रो कबड्डी लीग 2024 का खिताब किसने जीता? तो ये जीता पुणेरी पलटन ने और ये फाइनल में इसने हरियाणा स्टीलर्स को 28-25 से हरा दिया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। 28 साल बाद भारत में आयोजित मिस वर्ल्ड 2024 प्रतियोगिता में भारत का प्रतिनिधित्व किसने किया? तो वो किया सिनी शेट्टी ने। ठीक है, ये और इसके विजेता कौन रहे? वो चेक रिपब्लिक की क्रिस्टीना पिस्कोवा ने इकहत्तरवें मिस वर्ल्ड 2024 का क्राउन अपने नाम किया। ठीक है, ये इकहत्तरवें नंबर का था और ये भारत में आयोजित हुआ 28 साल बाद। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। पीएम मोदी ने भारत की पहली वाणिज्यिक सेमीकंडक्टर फैब्रिकेशन सुविधा की आधारशिला कहाँ रखी? तो ये धोलेरा गुजरात में रखी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में इसरो का दूसरा स्पेस पोर्ट कहाँ स्थापित किया गया है? इसरो का दूसरा स्पेस पोर्ट कहाँ स्थापित किया गया है? वो किया गया है कुलशेखर पत्तिनम, तमिलनाडु में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में लोकप्रिय इथेनॉल 100 वैकल्पिक ऑटो ईंधन किसने विकसित किया है? तो ये इंडियन ऑयल ने विकसित किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। पीवी नरसिम्हा राव मेमोरियल अवार्ड किसे दिया गया है? तो वो रतन टाटा जी को दिया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। जूस जैकिंग शब्द किससे संबंधित है? तो जूस जैकिंग शब्द जो है वो साइबर अटैक से संबंधित है। और ये किस तरीके से अटैक इस, इसमें होता है? तो वो होता है जूस जैकिंग जो है एक प्रकार का जो साइबर अटैक है जिसका उद्गम सार्वजनिक स्थलों जैसे हवाई अड्डों, कैफे, बस स्टॉप आदि में स्थापित यूएसबी चार्जिंग पोर्ट से होता है। जैसे ही किसी भी डिवाइस को प्लग इन पश्चात कनेक्ट किया जाता है तब एक मेलवेयर इंस्टॉल हो जाता है या किसी भी स्मार्टफोन, टैबलेट या किसी अन्य कंप्यूटर डिवाइस से संवेदनशील डेटा को चुरा लिया जाता है। ठीक है, तो थोड़ा सा सावधान रहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। नाटो का बत्तीसवां सदस्य देश कौन बना है? तो बना है Sweden. NATO North Atlantic Treaty Organisation. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में भारत की पैरालंपिक समिति के अध्यक्ष कौन बने हैं? वो बने हैं देवेंद्र झाझरिया। ठीक है, और ये दो बार के पैरालंपिक गोल्ड मेडलिस्ट हैं। इन्होंने 2004 एथेंस में और 2016 रियो पैरालंपिक में एफ फोर्टी सिक्स विकलांगता श्रेणी में स्वर्ण पदक जीते हैं। और ये किसके स्थान पर अब यहाँ पे नियुक्त हुए हैं? वो दीपा मलिक के स्थान पे नियुक्त हुए हैं। वो भी एक प्रसिद्ध पैरा एथलीट थी। हाल ही में चर्चित मिशन दिव्यस्त्र दिव्यास्त्र क्या है? ठीक है, तो ये डीआरडीओ का अग्नि फाइव का पहला सफल परीक्षण है। ठीक है, इसकी मारक क्षमता 5000 किलोमीटर से अधिक है। ये अग्नि अग्नि जो मिसाइल है उस सीरीज में सबसे ज़्यादा इसकी मारक क्षमता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। यूएनडीपी द्वारा जारी मानव विकास सूचकांक 2022 में भारत की रैंक क्या है? तो वो है वन थर्टी फोर्थ नंबर पे। इसके मापदंड क्या होते हैं? स्वास्थ्य, शिक्षा और जीवन स्तर। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। देश की पहली एलएनजी आधारित बस कहाँ शुरू की गई? वो शुरू की गई मुंबई में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। भारत का पहला आयुर्वेदिक रेस्तरां सोमा कहाँ शुरू किया गया? वो शुरू किया गया नई दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। प्रसार भारती के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? वो नवनीत सहगल को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में रिसा वस्त्रों को जीआई टैग दिया गया, इनका संबंध किस राज्य से है? वो त्रिपुरा से है। ठीक है, रिसा वस्त्र। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। सऊदी अरेबियन ग्रांड प्रिक्स 2024 किसने जीता? वो जीता मैक्स वेरस्टैपेन ने। ठीक है, मैक्स वेरस्टैपेन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। प्रित्जर वास्तुकला पुरस्कार 2024 के तिरपनवें पुरस्कार विजेता से किसे सम्मानित किया गया? तो वो किया गया रिकेन यामामोतो को। बालकृष्ण दोषी जो हैं प्रित्जर पुरस्कार 2018 जीतने वाले पहले भारतीय थे, पहले भारतीय वास्तुकार थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। एनडीआरएफ का नया महानिदेशक किसे नियुक्त किया गया है? तो वो किसको बनाया गया है? वो पीयूष आनंद जी को बनाया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में 700 टेस्ट विकेट लेने वाले विश्व के पहले तेज गेंदबाज कौन बने हैं? तो वो बने हैं जेम्स एंडरसन। ये इंग्लैंड के तेज गेंदबाज हैं। अगर हम ओवरऑल देखें, ओवरऑल सबसे ज़्यादा टेस्ट में विकेट किसने लिए हैं? तो मुथैया मुरलीधरन ने 800 विकेट लिए हैं। उस उसके बाद शेन वार्न ने 708 विकेट लिए हैं और ये दोनों स्पिनर थे। तो पहले फास्ट गेंदबाज कौन है? वो है जेम्स एंडरसन 700। अगर भारत में सबसे ज़्यादा टेस्ट विकेट लेने वाला तो वो है अनिल कुंबले। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में खबरों में रहा सीएए 2019 के किन तीन देशों के शरणार्थियों पर लागू होता है? तो वो लागू होता है पाकिस्तान, बांग्लादेश और अफगानिस्तान के धार्मिक अल्पसंख्यकों को नागरिकता देता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में राष्ट्रपति द्वारा किसे चुनाव आयुक्त नियुक्त किया गया? तो वो किया गया सुखबीर सिंह संधू और ज्ञानेश कुमार को। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में चर्चित डिफेंडर्स 2024 समुद्री अभ्यास किन देशों के बीच हुआ? तो वो हुआ अमेरिका और भारत के तटरक्षक बलों के बीच में। ठीक है, और ये अंडमान निकोबार में हुआ था। ठीक है, हिंदी भाषा साहित्य अकादमी पुरस्कार 2023 किसे दिया गया? तो हिंदी भाषा के लिए किसको दिया गया? वो संजीव को दिया गया उपन्यास मुझे पहचानो के लिए। अंग्रेजी भाषा के लिए किसको दिया गया? वो नीलम शरण गौर को दिया गया। किस उपन्यास के लिए? रेक्वियम इन रागा जानकी। ठीक है, याद रखना है इसको। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। संयुक्त राष्ट्र विश्व खुशहाली रिपोर्ट 2024 में भारत का स्थान क्या है? वो वन ट्वेंटी सिक्स्थ नंबर पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। पवित्र प्रतीक ओम के आकार में डिजाइन किया गया विश्व का पहला मंदिर है। ये आपका मंदिर है जो कि ओम के आकार का है। ठीक है, तो ये राजस्थान के पाली जिले में है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। इकहत्तरवीं मिस वर्ल्ड 2023 का खिताब किसने जीता? तो ये जीता क्रिस्टीना पिचकोवा ने, वो कि चेक रिपब्लिक की है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। बयालीसवां रणजी ट्रॉफी 2024 का खिताब किसने जीता? तो ये जीता मुंबई ने। और ये सॉरी, ये बयालीसवीं बार, बयालीसवीं बार विजेता बना है। ठीक है, हाँ ठीक है, बयालीसवीं रणजी ट्रॉफी ये बयालीसवीं बार जो जीता वो यहाँ पे थोड़ा सा डाउट है। ठीक है, तो ये बयालीसवीं बार मुंबई ने जीता है। ठीक है, इसका उपविजेता कौन बना? वो विदर्भ बना। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में अंबाजी व्हाइट मार्बल को जीआई टैग प्राप्त हुआ, यह किस राज्य से संबंधित है? यह गुजरात से संबंधित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। राज्य में आइरिस एआई रोबोट शिक्षक विकसित किया गया है, किस राज्य में विकसित किया गया है? वो तिरुवनंतपुरम में, केरल में विकसित किया गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में नेपाल ने किस शहर को हिमालयी राष्ट्र की पर्यटन राजधानी बनाया है? तो पोखरा को बनाया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। विश्व कबड्डी दिवस 24 मार्च पर 128 लोगों ने एक साथ कबड्डी खेलकर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड कहाँ बनाया? तो ये बनाया ताऊ देवी लाल स्टेडियम पंचकुला हरियाणा में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। वह वह किस राज्य ने भारत का पहला सरकारी स्वामित्व वाला OTT platform C space launch किया है? ठीक है, सरकारी स्वामित्व का ओटीटी प्लेटफॉर्म सी स्पेस किस राज्य ने लॉन्च किया है? वो केरल ने लॉन्च किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में चर्चित सोनम वांगचुक किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश में भूख हड़ताल पर बैठे थे? तो बैठे थे लद्दाख में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। एबल पुरस्कार 2024 किसे दिया गया? ठीक है, तो ये दिया गया मिचेल टाला ग्रैंड को। इसे मैथमेटिक्स का नोबल भी कहते हैं, ये और मैथमेटिक्स में ही दिया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में चर्चित महिला व्यवसाय और कानून रिपोर्ट सूचकांक 2024 किसने जारी किया? ठीक है, वो हाल ही में चर्चित महिला व्यवसाय और कानून रिपोर्ट सूचकांक 2024 किसने जारी किया? तो वर्ल्ड बैंक ने जारी किया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। पहले भारतीय क्रिकेटर जिसने टी ट्वेंटी में 12000 रन पूरे किए, तो वो हैं विराट कोहली। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। गर्भपात को संवैधानिक अधिकार घोषित करने वाला विश्व का पहला देश कौन सा बन गया है? वो फ्रांस बन गया है। ठीक है, गर्भपात संवैधानिक अधिकार देने वाला। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2024 पर किस महिला व्यक्तित्व को राज्यसभा के लिए नामांकित किया गया? ये सुधा मूर्ति जी हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में चर्चित फूलदेई महोत्सव 2024 किस राज्य से संबंधित है? तो ये उत्तराखंड राज्य से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। भारत की पहली battery energy storage giga factory कहाँ स्थापित की गई है? भारत की पहली battery energy storage giga factory कहाँ स्थापित की गई है? तो वो की गई है जम्मू कश्मीर में। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। भारत का पहला डॉल्फिन अनुसंधान केंद्र कहाँ स्थापित किया गया है? तो वो पटना बिहार में किया गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में केंद्रीय मंत्री अमित शाह ने एनआईए के कौन से ऐप का उद्घाटन किया? तो उन्होंने सीसीएमएस ऐप का उद्घाटन किया है, जो कि एनआईए का है। इसका फुल फॉर्म क्या है? डिजिटल आपराधिक मामला प्रबंधन प्रणाली। ठीक है, अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में राष्ट्रीय टीकाकरण दिवस कब मनाया गया? तो वो 16 मार्च को मनाया जाता है प्रत्येक वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन पे, हाल ही में पहली राष्ट्रीय गति प्रजनन फसल सुविधा डीबीटी स्पीडी सीड्स का उद्घाटन कहाँ किया गया? तो मोहाली में किया गया।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे, हाल ही में किस भारतीय एथलीट ने कैलिफोर्निया में 10,000 मीटर दौड़ में 16 साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ा? तो वो गुलवीर सिंह ने तोड़ा। ठीक है, नेक्स्ट, हाल ही में मानवीय सहायता और आपदा राहत के लिए भारत और यूएसए ने कौन सा अभ्यास किया? तो वो किया टाइगर ट्रायम्फ 2024, जो कि आंध्र प्रदेश के काकीनाडा में आयोजित किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में चर्चा में रहा चक्रवाती तूफान मेगन का संबंध किससे है? तो वो ऑस्ट्रेलिया में आया तूफान, ऑस्ट्रेलिया के पश्चिमी क्षेत्र में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में माउंट एवरेस्ट से भी ऊंचे विशाल ज्वालामुखी नोक्टिस की खोज किस ग्रह पर हुई? ये माउंट एवरेस्ट से भी ऊंचा है, ठीक है, तो ये मंगल ग्रह पर इसकी खोज होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में भारत में पहली बार फार्मूला फोर रेस का आयोजन कहाँ किया गया? तो ये जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में डल झील के किनारे पर किया गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में चुनाव आयोग ने मिशन 414 कहाँ पर प्रारंभ किया? तो ये हिमाचल प्रदेश में प्रारंभ किया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में इंडियन वेल्स ओपन 2024 का खिताब किसने जीता? वो कार्लोस अल्कराज ने जीता। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। वार्षिक जलवायु स्थिति रिपोर्ट 2023 के अनुसार 174 वर्षों में सबसे अधिक गर्मी किस वर्ष दर्ज की गई? तो वो 2023 में दर्ज की गई। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में त्रिनेत्र ऐप किसने लॉन्च किया? तो वो उत्तर प्रदेश पुलिस ने लॉन्च किया। हमारा अगला क्वेश्चन है, हाल ही में पेरिस ओलंपिक के लिए भारतीय संघ के साथ किस बैंक ने साझेदारी की है? तो वो यस बैंक ने इसके साथ में साझेदारी की है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में प्रतिष्ठित संगीत कला निधि पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो वो टीएम कृष्णा जी को सम्मानित किया गया है। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। हाल ही में आईओसी ने किस देश के एथलीटों को पेरिस ओलंपिक खेलों के उद्घाटन समारोह में राष्ट्रों की परेड में भाग लेने पर रोक लगाई है? तो रूस और बेलारूस के एथलीटों में। और यह भी अब ओलंपिक जो है 2024 में भी जुलाई में स्टार्ट होने वाला है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलेंगे। आईपीएल 2024 का पहला मैच कहां और किसके बीच खेला गया? तो ये चेन्नई सुपर किंग्स और आरसीबी के बीच में एमए चिदम्बरम स्टेडियम चेन्नई में खेला गया। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। विश्व वानिकी दिवस कब मनाया जाता है? वो 21 मार्च को मनाया जाता है। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। हाल ही में भारत सरकार ने अपने नागरिकों को हैती से निकालने के लिए कौन सा ऑपरेशन प्रारंभ किया? ऑपरेशन इंद्रावती। ये क्वेश्चन हम पहले भी पढ़ चुके हैं। ठीक है, तो ये आज का हमारा सेशन रहा। कैसा लगा आपको बिल्कुल बताइएगा और कमेंट पे बताइएगा कहाँ पे गलतियाँ हुई तो ज़रूर बताइएगा। और चैनल को सब्सक्राइब करिए, शेयर करिए, लाइक करिए और धन्यवाद।